बीएसएनएल की तरफ से एक न्यू वैकेंसी आई है जिसमें कि डिप्लोमा फ्रेशर्स वालों के लिए वैकेंसी है। नो एग्जाम्स नो फी, इसमें ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड होते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर से कर सकते हैं। मैं इसका कंप्लीट प्रोसेस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिए। लाइक नहीं किए हैं तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि आपको टेक्निकल फील्ड की सभी वैकेंसी इस चैनल पर मिलती रहती है। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर करिए, वहाँ पर आपको सभी लिंक पीडीएफ मिल जाती है। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो है Bharat Sanchar Nigam limited Uttarakhand telecom circle से ये आ रही है, जिसका कि इसमें डिप्लोमा अप्रेंटिस वालों के लिए वैकेंसी है 2021-22 सेशन में। इसमें जो ब्रांच है आपका telecommunication, electronics, electrical, radio computer, instrumentation और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सारे ब्रांच से अगर आप लोग डिप्लोमा किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें तीन आपका अलग अलग दिया गया है, देहरादून, हरिद्वार और नैनीताल। इसमें आपको डिप्लोमा पास आउट कैंडिडेट के लिए इसमें अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिनका कि इसमें लास्ट डेट जो है 20 जनवरी 2022 तक रखा गया है। अगर आप लोग इसमें एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो डिप्लोमा ब्रांच है ये सारे होना चाहिए और ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको नहीं लगेगा। ये जो वैकेंसी है अप्रेंटिस वैकेंसी है। अप्रेंटिस में आपको एक साल का ट्रेनिंग दिया जाएगा, उनके बाद आप लोग को बीएसएनएल की तरफ से एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मिल जाएगा और जब भी कोई परमानेंट वैकेंसी निकलेगी आपको बीएसएनएल की तरफ से, उसमें आप लोगों को इस प्रेफरेंस दिया जाएगा, आप लोग को एज अ एक्सपीरियंस के तौर पर कंसीडर किया जाएगा। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिप्लोमा पास किए हैं, कोई भी रिकॉग्नाइज्ड एआईसीटी या government of India approved college या इंस्टीट्यूट से, वो इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। 2019, 20 और 21 में पास किए हैं तो ही एलिजिबल हैं। इससे पहले अगर आप लोग पास आउट हैं तो आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसका जो एज लिमिट है वो मैक्सिमम 25 ईयर्स रखा गया है और जो डेट है 31/12/2021 के अनुसार से कैलकुलेशन किया जाएगा। अब बात करते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, नेट्स पोर्टल पर आपका रजिस्ट्रेशन होना बेहद ही ज़रूरी है। अगर नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कैसे करें, वहाँ पर आप लोग जा करके पहले देख लीजिए, उसके बाद अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको मंथली स्टिपेंड के तौर पर 8000 पर मंथ आपको स्टिपेंड दिया जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैंने बता ही दिया, डिप्लोमा होना चाहिए, 19, 20, 21 में पास आउट और आपका जो ब्रांच है ये सारे ब्रांच से आपका होना चाहिए। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपका इसमें मार्क बेसिक पे ही होने वाला है। जो भी आपका मार्क ऑब्टेंड किए हैं डिप्लोमा में उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होगा। उसके बाद आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। 20 जनवरी 2022 इसका लास्ट डेट है। एप्लीकेशन फ़ी, इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। और how to apply, आप लोग अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो 20 जनवरी 2022 से पहले इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, नेट्स पोर्टल के ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहाँ पर आप लोग पहले रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन करने में अगर नहीं किए हैं तो ये सारे डॉक्यूमेंट सब लगेंगे, ये सब चीज़ आप लोग रेडी करके रखिए। वहाँ पर नेट्स पोर्टल पर इनरोल कर लीजिए। उसके बाद अगर इनरोल में कर लिए हैं तो आप लोग लॉगिन कीजिए, इस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट मेनू सेक्शन में जाइए, फाइंड इस्टेब्लिशमेंट पर क्लिक कीजिए और रिज्यूम अगर पहले अपलोड कर दिए थे तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको नहीं मांगा जाएगा फिर से। अगर नहीं किया है तो आप लोग को अपलोड रिज्यूम वहाँ पर ऑप्शन आएगा, रिज्यूम अपलोड कर दीजिएगा। उसके बाद आप लोग को सर्च जो करना है इस्टेब्लिशमेंट नेम में आपको सर्च ये लिख करके टैप कर देना है, भारत संचार निगम लिमिटेड देहरादून, ये लिख करके जैसे सर्च कर दोगे तो आपके सामने अप्लाई वाला ऑप्शन आ जाएगा। वहाँ पर क्लिक करके आप लोग इसको अप्लाई कर लोगे तो आपके सामने ऐसा मैसेज आ जाएगा, successfully applied for the training position based on availability you will be contacted by the establishment shortly. तो आई होप आप इसको समझे होंगे। इसी तरीके से इस, इसके बाद आप लोगों को कुछ नहीं करना है, आप लोग अप्लाई कर देते हो तो आपका काम खत्म हो जाता है। अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हो तो आप लोगों को मेल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू।